Hello everyone, chaat खाना तो हम सबको पसंद होता है, चाहे वो बच्चे हो या बड़े। तो आज मैं आपके लिए एक परफेक्ट चाट की रेसिपी लेके आई हूँ। उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। वीडियो पसंद आएगा तो इसको लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में जो चटनी यूज़ हुआ है उसकी रेसिपी ऑलरेडी चैनल पे है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। पापड़ी के लिए हमें ये सब Ingredients की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम लेंगे 2 कप मैदा, फिर हम लेंगे 4 चम्मच घी। घी से पापड़ी जो है वो खस्ता बनता है। 1 चम्मच काला जीरा, 1/2 कप सूजी, नमक और पानी। तो अभी हम पापड़ी का डो बना लेंगे, जिसके लिए मैदा में सूजी और नमक डाल दी हूँ। फिर हम इसमें ऐड करेंगे घी। घी से जो है ये खस्ता बनता है। और फिर इसमें ऐड करेंगे काला जीरा और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। और एक बॉल बना के चेक करेंगे हथेली में। जब ये बॉल अच्छे से बन जाएगा मतलब ये रेडी है। ये देखिए, तब हम पानी डाल के इसको गूंदना स्टार्ट करेंगे। तभी मैं पानी थोड़ा सा डालूंगी, गूंदूंगी। एक साथ ज़्यादा पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालें और गूंदते चलें। ये देखिए, तो ऐसे हथेलियों के पीछे भाग से आपको इसको गूंदना है। ये देखिए, जैसे मैं दिखा रही हूँ ऐसे। हमें इसका जो डो है वो ज़्यादा कड़ा या ज़्यादा नरम नहीं गूंदना है। जैसे हम आटा के लिए डो लगाते हैं उससे थोड़ा सा कड़ा गूंदना है। ये देखिए, लेकिन ज़्यादा कड़ा भी नहीं गूंदना है। ये देखिए, इतना ही रहना ज़रूरी है। ये बन चुका है और अभी हम इसको ढक के 30 मिनट्स के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए।
थर्टी मिनट्स
मिनट्स यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो देखिए, ये अच्छे से फूल गया है हमारा डो। तो इसको अच्छे से एक बार गूंद लेंगे और फिर इसमें से छोटे-छोटे लुई, जैसे रोटी के लिए हम बनाते हैं वैसे लुई बना लेंगे। पहले हम लुई बना के रख लेंगे और फिर इसको बेलना चालू करेंगे। ये देखिए, ऐसे ही सारे लुई बॉल्स को हम बना लेंगे। सबसे पहले तेल लेंगे और उसको चक्की में अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और फिर लुई लेके जैसे हम रोटी या चपाती बनाते हैं वैसे ही इसको बेल लेंगे। शेप मैटर नहीं करता है क्योंकि लास्ट में हमें इसको कट ही करना है।
तो देखिए लास्ट में फिर फोक की मदद से हमें इसको प्रिक कर लेना है ताकि ये फूले नहीं और कोई भी ढक्कन लेके उसको रख के कट कर लेना है। आप इसकी जगह कुकी कटर भी लेके कट कर सकते हैं। ये देखिए, ये यहाँ पे इसका जो थिकनेस है वो मोटा लग रहा है, इसीलिए हम इसको बेलन की मदद से पतला कर लेंगे क्योंकि ये जितना पतला होगा उतना ही क्रिस्पी बनेगा। तो सारे को, सारे papdi को ऐसे ही कर लेंगे, यही प्रोसीजर।
तो ये से
देखिए यहाँ पे एक और बेल ली हूँ तो इसको प्रिक कर लेंगे और फिर कट करेंगे। इसको बेल के पतला कर ले रही हूँ। तो इसी प्रोसीजर से देखिए मैं सारा papdi को रेडी कर ली हूँ। तो चलिए चलते हैं अगली प्रोसीजर में, जहाँ पे हम इसको सबसे पहले गैस में हम तेल गरम करेंगे और जैसे ही तेल पूरा गरम हो जाएगा फ्लेम को मीडियम पे कर लेंगे और फिर हम ऐड करेंगे ये papdi जो हम बना के रखे थे और इसको फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे।
तो सब लेंगे।
इसको हाई फ्लेम पे फ्राई करने पर इसके ऊपर तुरंत कलर आ जाता है, इसीलिए मीडियम फ्लेम में इसको ऐसे ही छन्नी की मदद से प्रेस करेंगे ताकि इसके ऊपर बबल्स आए। बबल्स थोड़ा आने पर ये सुंदर दिखते हैं। तो ये देखिए ऐसे ही घुमा घुमा के तेल में हमें इसको थोड़े टाइम के लिए पकने के लिए देना है, जब तक इसके ऊपर थोड़ा सा कलर ना आ जाए तब तक। तो ये देखिए थोड़ा सा कलर आ चुका है। तो यहाँ पे हम इसको पलट लेंगे ताकि ये दोनों साइड से अच्छी तरीके से पक जाए। तो देखिए धीरे धीरे इसका कलर जो है वो चेंज होने लगा है। तो देखिए आपको थोड़ा थोड़ा बीच में प्रेस करना होगा और ऐसे एक साइड कलर आ चुका है। तो देखिए दूसरे साइड पलट ले रही हूँ ताकि दूसरे साइड भी अच्छे से कलर आ जाए। तो यहाँ पे दोनों साइड में कलर आ चुका है। तो तेल को अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे और फिर इसको ले लेंगे स्ट्रेन करके। देखिए तो दूसरे बैच को भी सेम तरीके से मैं कर रही हूँ। ये देखिए पहले अच्छे से थोड़ा सा प्रेस करना है ताकि इसके ऊपर थोड़ा सा बबल्स आए। ये देखिए और फिर कलर चेंज होने पर इसको पलट लेना है और यहाँ पे दोनों साइड में कलर आ चुका है तो इसको स्ट्रेन करके ले लेना है। अगर आपको इससे ज़्यादा डार्क कलर चाहिए तो मैदा के साथ आप थोड़ा सा आटा मिला के ले सकते हैं। Papdi Chaat के लिए यहाँ पे सारा ingredients रेडी है। तो यहाँ पे मैं उबला हुआ आलू, मटर और प्याज को एक साथ मिक्स करके ले ली हूँ। फिर अभी हम बनाएंगे दही का पेस्ट, जिसके लिए मैं ली हूँ 1 कप के करीब दही। उसमें हम ऐड करेंगे 3 चम्मच चीनी।
फिर ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक और इसको अच्छे से मिक्स करके इसका एक मिक्सचर बना लेंगे। ये देखिए। तो अभी हम पापड़ी को डेकोरेट कर लेते हैं, जिसके लिए प्लेट में सारा पापड़ी को मैं रख दे रही हूँ। फिर इसके ऊपर हम लगाएंगे ये उबले हुए आलू और मटर को। ये देखिए। उसके बाद हम ऐड करेंगे ये तीखी हरी चटनी उसके ऊपर। फिर ऐड करेंगे ये खट्टी मीठी चटनी। ये देखिए। इसके बाद हम ऐड करेंगे दही। इसके बाद हम ऐड करेंगे सारे सूखे मसाले। तो सबसे पहले हम ऐड करेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर। हमको ज़रा सा इसके ऊपर स्प्रिंकल ही करना है, हल्का हल्का सा। फिर ऐड करेंगे Garam masala, बस ज़रा ज़रा सा ही स्प्रिंकल करना है। फिर ऐड करेंगे ये Chat masala. और लास्ट में ऐड करेंगे लाल मिर्च का पाउडर। यहाँ पे मैं भुने हुए लाल मिर्च का पाउडर यूज़ कर रही हूँ। और फिर ऐड करेंगे ये कटे हुए प्याज। फिर ऐड करेंगे ये बारीक वाले सेव। ये देखिए, सारे फ्लेवर एक ही साथ आपको मिल जाएगा और फ्लेवर का बिल्कुल एक्सप्लोजन होने वाला है। उसके बाद ये देखिए, ये कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम ऐड करेंगे ये अनार का दाना। देखिए कितना कलरफुल लग रहा है हमारा प्लेट। और लास्ट में हम ऐड करेंगे कटे हुए धनिया पत्ता, जिसको मैं बारीक से काट ली हूँ। वाह, कितना सुंदर लग रहा है। ये तो मार्केट से भी अच्छा दिख रहा है। आप देख सकते हैं कि कितना कलरफुल लग रहा है। और सॉरी, मैं आपको दिखाना भूल गई थी कि पापड़ी कितना क्रिस्प बना है। देखिए, आप देख सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी बना है।